नमस्कार, मैं दिनेश पाठक, डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम प्रावधिक विश्विद्याले उत्रप्रदेश के आउफीसियल यूट्यूब चैनल में आपका हार दिक स्वागत करता हूँ, मुझे खुसी होती है जब भी हम आपके सामने होते हैं ZKM Current Affairs की इस कड़ी में हम इसरों की ओर से प्रदर्सित ब्योमित्र के बारे में जानकारी देंगे जो प्रतियोगी परिक्षाओं की त्यारी कर रहे हर सुडेंट्स को जानना चाहिए हालही में इसरों ने ब्योमित्र नामक Humanite Robot को प्रदर्सित किया है दिखाया है यह रोबोट इंसानों की तरह बात करती है इसे गगणयान को लॉंच करने से पहले अंतरिक्ष में भेजा जाएगा थोड़ी जानकारी मिसन गगणयान के बारे में भी भारती अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानीशरों ने मिसन गगणयान के लिए दिसंबर 2021 की डेडलाइन निश्चित की है गणयान के लिए अंतरिक्ष यात्रियों का सुरुवाती प्रसिक्षन भारत में किया जाएगा बाद में एडवांस प्रसिशन के लिए इन्हें रूस भी भेजा जा सकता है हाल ही में केंद्री कविनेट ने मिशन गगनयान के लिए 10,000 करोड रूपए के बजट की भी मंजूरी दे दी है इस मिशन में तीन अंतरिक्ष यात्रियों को 5-7 दिनों के लिए अंतरिक्ष में भेजा जाएगा भारत ऐसा करने माला चौथा देश बन जाएगा इस मिशन के मुख विंदू कुछ इस प्रकार है कि गगन यान मिशन की लागत लगभग 10,000 करोड रूपए आएगी इस मिशन के वास्तविक लांच से पहले इस रूप बिना मानों के दो मिशन और लांच करेगा पहला मिशन 30 महीने में तथा दूसरा मिशन 36 महीने बाद लांच किया जाएगा गगन यान मिशन के लिए GL, ASV, MK, 3rd लांच वहिकल का उपयोग किया जाएगा मिशन गगनयान के स्पेस क्रॉफ्ट में एक क्रू मॉडियूल तथा एक सर्विस मॉडियूल होगा इसका भार लगभग 7 टन होगा इस मिशन में 3 अंतरिक श्यात्रियों को 5-7 दिन के लिए भेजा जाएगा इस स्पेस क्रॉफ्ट को बृत्वी की कक्षा में 300-400 किलो मेटर की उचाई पर अस्थापित किया जाना है क्रू मॉडियूल का आकार 3.7 मीटर था सर्विस मॉडियूल का आकार 7 मीटर 7 मीटर का होगा इस मिसन को आंध्रप्रदेश के स्री हरी कोटा इस स्पेस पोर्ट से लांच किया जाएगा यही स्पेस क्राफ्ट 16 मिनट में अपेक्षी तुचाई पर पहुँच जाएगा इस मिसन के लिए क्रू का चैन भारती वाइव सेना वैसरो द्वारा संजुक्त रूप से किया जाएगा बाद में इस क्रू को 2-3 साल तक प्रसिक्षन दिया जाएगा वापसी के लिए मॉडियूल के बेक को कम किया जाएगा और इसे बिपरीत दिसा में घुमाया जाएगा जब यह पूरा मॉडियूल प्रिथिवी की सतह से 120 किलो मेटर दूरी पर पहुँचेगा तो सर्विश मॉडियूल को अलग किया जाएगा केवल क्रूवाला मॉडियूल ही प्रिथिवी पर पहुचेगा इसे प्रिथिवी पर पहुचने में लगभग 36 मिनट लगेंगे इस रोग क्रू के मॉडियूल को गुजरात के निकट अरब सागर अथवा गुजरात की खाडी में लैन करवाने की योजना है इस मिसन को भारत के 75 सौतनतरता दिवस से लगभग 6 महीने पहले क्रियान्वित किया जाएगा इस रूँ अंतरिक्ष में मानो भेजने के लिए महत्वपूर्ण तक्नीकों का परिक्षन कर रहा है इसके लिए कई उपकरन तयार किये जा रहे हैं कुछ तयार हो चुके हैं इसके लिए हैवी लिफ्ट लांच वहिकल G.S.L.V. Mark III रिकवरी टेकनलोजी, क्रू मॉडियूल, अंतरिक्ष यात्री, प्रसिक्षन बेवस्था, वातावरन नियंत्रन तथा लाइफ सपोर्ट सिस्टम का सफलता पूर्वक निर्माण कर लिया गया है दिसंबर 2014 में G.S.L.V. Mark III का सफलता पूर्वक कर लिया गया था इसके बाद जून 17 में G.S.L.V. Mark III की पहली डेवलेप्मेंटल उडान सफलता पूर्वक भरी थी जुलाई 2018 में क्रू एसकेप सिस्टम का परिष्ण सफलता पूर्वक किया गया था अभी भी कुछ एक टेकनोलोजी वा उपकरणों का निर्माण किया जाना बाकी है तो ये रही जानकारी मुझे ऐसा लगता है मैं महसूस करता हूँ कि ये competitive exam के लिए जरूरी है गगन्यान के बारे में और भी जानकारी लेकर हम आगे हाजिर होंगे तब तक आप इस ग्यान को अपने पास संजो के रखें सीखें पढ़ें बेस्ट आफ लगत